हेलो एवरिवन आज फिर से आ गई हूं आप सभी के बीच एक नई रेसिपी लेकर तो यहां पर आज मैंने कच्छे आलू और पोहे से बनाया है यह स्नेक्स और इसी की वीडियो आप सभी किसाद शेयर करने वाली हूं तो फटा फट से बन जाते हैं खाने में बड़िहा लग सामच जीरा टालेंगे थोड़ी हल्ती टाल देंगे थोड़ी टाल देंगे ठोड़ी टाल दिंगे नमक यहां पर तोड़ाशा धन्या पाव्डर डाल दिए यहां पर डाल देंगे थोड़ी सी हींग और अब ले लेंगे हम एक गट् Based on कर पोहा अब ये देखिए ये एकटोरा पोहा ले लिया है मैंने, तो अब चलिए सबसे पहले हम पोहे को पीस लेंगे, क्योंकि अभी हमारा जार सूखा है तो सूखे जार में पोहे को डाल कर पोहे को पीस लेना है, पोहे का अच्छा सा एक पावडर बना लेना है, अब ये देखिए पोहा हमारा त्यार है तो पोहे को एक बरतन में निकाल लेंगे और उसके बाद हम अपने आल् quería को पीछ लेंगे अब ये आलू मैंने डाल दिये हैं और देखिए इसमें मसाला भी मैंने डाल दिया है तो इसमें डाल देंगी थोड़ा सा पानी जिससे की आलू हमारे बढ़िया से पिस जाए तो यहाँ पर हमारा आलू का पेष्ट भी तियार हो गया है अब एक बरतन में निकालिया है मैंने आलू का पेष्ट यह देखिए बढ़िया सा आलू का पेष्ट तियार हुआ है हमारा तो अब इसमें डाल देंगे हम पोहे का पावुडर और अब इसमें हम थोड़ेसे मसाली अड़कर लेते हैं तो सबसे पहले डाल देंगे हम इसमें थोड़ेसे चिली फ्लैक्स अगर आपके पास चिली फ्लैक्स है तो वो डाल दीजे नहीं तो एक सावत लाल मिर्च को छोटी-छोटी टुकड़ों में आप पीस करके भी ड्याल सकती है यहाँ पर ड्या 95 थोड़ा सावथ धनिया थोड़ा से ड्याल दूंग कट हुआ हरा धनिया और नमक, हलदी और बाखी के मसालaları हम ड्याल चुके हैं तो यहाँ पर थोड़ा सा डाल दूंगे आमले का पाउडर आप चाहें तो हमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं अब अच्छे से मिक्स करके इसका एक डोती यार कर लेंगे देखिए यह इतने स्पाइसी और इतने अच्छे बन जाते हैं तो आप इन्हें चटनी का फ्लेवर भी इन्हें के अंदर हो जाता है क्योंकि सारा चटनी वाला समान हम इसमें डाल चुके हैं अगर आप चाहें तो फिर भी सोश यह चटनी के साथी ने सर्व कर सकते हैं वैसे यह ऐसे भी बढ़िया लगते हैं अब देखिए इस तरीके से हाथ की हैल्प से हमें इसका एक डो त्यार कर लेना है यह फटा-फट से 10 मिनुट में हमारा नास्ता त्यार हो जाता है सुबह की भागदोड परी जिन्दगी में फटा-फट से आप यह नास्ता त्यार कर सकते हैं और बच्चों को तो ऐसी चीज़ें बहुत ही पसंद आती हैं तो आप फटा-फट से बच्चों के लिए ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं अब हाथ की हेल्प से इस तरीके छुट-छुटी लोईयां ले लेंगे और दबाते हुए एक धक्कन ले लिया है मैंने मैं उससे शेप दे दूँगी अब यह हमारे तियार हो गए है स्नैक्स तो अब हम इने फ्राइ कर लेंगे फ्राइ करने के लिए मेरी यह लोही के कडाई में और रखा हुआ था तो इसी को मैंने गरम कर लिया है और इसमें डाल दूंगे एक के सारे स्नैक्स जितने इस कडाई में एक बार में आ जाएंग चार से पांच उतनी स्लेक्ष डालकर मैं इसमें दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन करके फ्राइ कर लूँगी देखिए इन्हें बिल्कुल मेडियम फ्लेम पर फ्राइ करना है कि जिसे कि अंदर तक बढ़िया से सिख जाएं तो इसी तरीके से इन्हें दोनों तरफ से अच्छे से चलाते हुए गोल्डन होने तक फ्राइ कर लेना है अभी देखिए इनका कलर चेंज होने लगा है जिभी बढ़िया से सिख जाएंगे उसकी बादिने निकाल लेना है तो यह देखिए यह गोल्डन हो गए है तो आब हम इन्हें निकाल लेंगे इस तरीके से साइड में लगाते हुए जिसे कि एक्ष्ट्रा चिकनाई सारी कडाही में रुख जाए हमें इन्हें निकाल लेना है यह देखिए कितने बढ़िया हमारे तैयार हो गए हैं तो यह आज का अमारा गर्मा गर्म ब्रेकफास्ट तैयार है संडे स्पेसल स्नैक्स तैयार है आप भी ट्राइ कीजिए आप सभी को मेरे रीसीपी कैसी लगी कमेंट बुक्स में कमेंट कीजेगा वीडियो को लाइक कीजे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजे तो कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो नहीं रेसिपिट